नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको ऐसे गंभीर विषय पर जानकारी देने वाला हूं जो आपके बिजनेस में काम करने के तरीके को बदल के रख देगा और आपके कॉम्पिटिटर के पास भी आपकी स्ट्रेटेजी का कोई तोड़ नहीं होगा। जिस तरह से मेडिकल साइंस में HIV positive एक ऐसी लाइलाज बीमारी है जिसका कोई इलाज नहीं होता, ठीक उस तरह से HIV positive business strategy एक ऐसी business Strategy है जिसका आपके कॉम्पिटिटर के पास कोई तोड़ नहीं है। अगर आप केवल एंटरटेनमेंट के लिए आज का ये वीडियो देखना चाहते हैं ना, तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी स्किप कर दें। लेकिन अगर आप लर्निंग करना चाहते हैं, अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं और इन स्ट्रेटेजी को इंप्लीमेंट करके एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हासिल करना चाहते हैं, तो ये वीडियो हंड्रेड परसेंट आपके लिए है। तो HIV positive business strategy में सबसे पहला एच हमें बताता है हाई नंबर ऑफ leads. कुछ भी करो, जो भी आप करो, ऐसा कुछ करो कि आपके बिजनेस में high number of lead generate हों, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपके प्रोडक्ट या आपकी सर्विसेज को खरीदने के लिए आपको कांटेक्ट करें। ध्यान रखिए, वो लीड हॉट हो, Warm हो या कोल्ड हो, लीड इनकमिंग होनी चाहिए। अब प्रश्न ये उठता है कि इनकमिंग leads क्या होती हैं। हर वो लीड जिसमें बायर आपको कांटेक्ट करता है आपके प्रोडक्ट या सर्विस को खरीदने के लिए या उसमें अपना इंटरेस्ट शो करता है। अब वो लीड कैसे हो सकती है? जैसे वो लीड आपको ऑन कॉल आती है, या वो लीड आपकी शॉप पर, आपके शोरूम पर, आपके आउटलेट पर पर्सन विजिट करने आता है और उस चीज़ को, प्रोडक्ट को देखकर पसंद करता है, या वो आपको मेल करता है अपनी रिक्वायरमेंट, या व्हाट्सएप के थ्रू आपको जानकारी भेजता है, या किसी भी पर्सन के द्वारा दिया गया रेफरेंस होता है जिसके माध्यम से वो लीड आपके पास पहुंचती है। इसका मतलब बिजनेस में एक्सपेंशन के लिए इनकमिंग नंबर ऑफ leads आना बहुत जरूरी है। और नंबर ऑफ leads को कैसे बढ़ाया जाए ये मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा, इसीलिए मेरे साथ इस वीडियो तक अंत तक बने रहें, क्योंकि यही Strategy आपको आपके कॉम्पिटिटर से अलग बनाती है। I stands for importance of lead conversion into sale. आइए मैं एक इसको उदाहरण के माध्यम से बताता हूं। मान लीजिए ऑन एन एवरेज आपके पास हंड्रेड क्वेरीज आती हैं और उस हंड्रेड क्वेरीज मतलब leads में से आप दो से तीन परसेंट लीड को कन्वर्ट कर लेते हैं, मतलब सौ इंक्वायरीज में से दो से तीन डील आपकी हो जाती हैं। इसका मतलब रेशियो ऑफ कन्वर्जन आपका दो से तीन परसेंट है। अब यहां पर यह समझना बहुत जरूरी है कि हम ऐसी Strategy अपनाएं जिससे हमारी नंबर ऑफ लीड इंक्रीज हो जाए, मतलब सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, हज़ार। जब नंबर ऑफ लीड इंक्रीज होंगी और रेशियो ऑफ कन्वर्जन सेम भी होगा तब भी हमारी सेल बढ़ जाएगी। और अब नंबर ऑफ लीड बढ़ाने के लिए क्या करना है वो मैंने आपसे पहले ही कहा था कि इस वीडियो के एंड में मैं आपको बताने वाला हूं। दूसरा जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो है आपका कन्वर्जन का जो रेशियो है, यदि वो इंक्रीज हो जाए तो भी आपका बिजनेस वॉल्यूम बढ़ जाता है। मतलब यदि आपका कन्वर्जन दो से तीन परसेंट की बजाय पाँच से आठ परसेंट हो जाए, दस से बारह परसेंट हो जाए, बारह से पंद्रह परसेंट हो जाए, तब भी आपका बिजनेस ग्रो करेगा। इसका मतलब एक तरफ तो आपके पास नंबर ऑफ लीड बढ़ रही है और दूसरी तरफ आपका जो कन्वर्जन रेशियो है दोनों बढ़ रहा है। इसका मतलब आपका बिजनेस एक्सपोनेंशियल ग्रोथ से बढ़ना शुरू हो जाएगा। अब समझते हैं कि लीड का कन्वर्जन रेशियो कैसे बढ़ेगा। लीड के कन्वर्जन रेशियो को बढ़ाने के लिए ना सबसे पहले आपको कंज्यूमर का बिहेवियर समझना होगा कि आपके बायर का बिहेवियर क्या है। और चाहे कोई भी इंडस्ट्री हो, बायर का तीन ही तरह का बिहेवियर होता है, एक होता है प्राइस कॉन्शियस, एक होता है ब्रांड कॉन्शियस, एक होता है क्वालिटी कॉन्शियस। मतलब एक ऐसा ग्राहक होता है जिसको केवल प्राइस से मतलब है, जहां भी प्रोडक्ट सस्ता मिलेगा वो वहां खरीदने के लिए तैयार हो जाएगा। जबकि दूसरा जो होता है वो होता है क्वालिटी कॉन्शियस, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि कंपनी का ब्रांड क्या है, प्रोडक्ट का ब्रांड क्या है, वो फोकस करता है तो प्रोडक्ट या सर्विस की क्वालिटी पर। अगर क्वालिटी बेस्ट है तो वो क्वालिटी बेस्ट देखकर ही उसको खरीदने के लिए तैयार हो जाता है। और तीसरा जो हमारा कंज्यूमर होता है वो होता है ब्रांड कॉन्शियस। उसको कई बार क्वालिटी से लेना देना नहीं होता, उसको तो केवल एक पर्टिकुलर ब्रांड ही चाहिए होता है जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इस बात का डिसीजन लेने के लिए कि हमें अपने प्रोडक्ट को किस सेगमेंट में डिवाइड करना है। अब एक कंपनी अपने प्रोडक्ट को अलग-अलग सेगमेंट में डिवाइड करने के लिए एक Strategy अपनाती है। वो एक ही तरह के प्रोडक्ट की तीन अलग-अलग categories with different different features, with different different options, with different different price segment के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट कर देती हैं। जैसे अगर कोई व्यक्ति ब्रांड कॉन्शियस है तो वहां पर उसके लिए जो प्रोडक्ट दिया जाता है उसको एक्सक्लूसिव या लिमिटेड एडिशन के नाम से निकालते हैं। और जो क्लाइंट क्वालिटी कॉन्शियस है उसके लिए स्टैंडर्ड या प्राइम जैसा वर्ड रख दिया जाता है कि ये वो प्रोडक्ट है जो स्टैंडर्ड और प्राइम में आता है। और तीसरी कैटेगरी जो प्राइस कॉन्शियस है उसके लिए जो वर्ड इस्तेमाल करते हैं जैसे इकोनॉमिकल या कॉमर्शियल। अब इसका बेनिफिट क्या होता है कि एक ही तरह के प्रोडक्ट को अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड करने के बाद आप तीनों तरह के क्लाइंट के साथ, कंज्यूमर के साथ डील कर सकते हैं, जहां पर ना प्राइस कंपटीशन होगा, ना क्वालिटी कंपटीशन होगा, ना ब्रांड कंपटीशन होगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले जाने के लिए। नंबर ऑफ मैक्सिमम leads कैसे लेके आनी है ये तो मैं आपको बताने वाला हूं, लेकिन उससे पहले हम ये समझ लेते हैं कि जो मैक्सिमम लीड आपके पास आ रही हैं उसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ कन्वर्जन कैसे कन्वर्ट किया जाए। यहां पर इंपॉर्टेंट है फ़ॉलोअप की Strategy. आप अपने क्लाइंट का फ़ॉलोअप कैसे करते हैं इस बात पर डिपेंड करता है कि आपका रेशो ऑफ कन्वर्जन कितनी तेजी से बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो सबसे पहला step, understand the need of your client. अपने ग्राहक की जरूरत को समझो। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, एक सेलर अपने प्रोडक्ट के फीचर बताने पर हमेशा जोर देता है, लेकिन वो ये नहीं समझ पाता कि उसके कंज्यूमर की डिमांड क्या है। तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट स्टेप है उसमें आपको आपके कंज्यूमर की डिमांड को समझना है कि उसको किस तरह का प्रोडक्ट या किस तरह की सर्विसेज चाहिए। And the second step of follow-up strategy, that is give information according to the need of your client. अपने क्लाइंट की ज़रूरत के हिसाब से अपने प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन उसको दो, ना कि प्रोडक्ट की सारी इंफॉर्मेशन। जिस तरह की उसकी ज़रूरत है उसकी ज़रूरत को समझो और उसके हिसाब से उसको इंफॉर्मेशन शेयर करो। और यहाँ पर ना आपको अपने प्रोडक्ट के सारे फीचर्स या बेनिफिट गिनाने की ज़रूरत नहीं है। आपको ये ध्यान रखना है कि उस प्रोडक्ट को खरीदने के बाद कंज्यूमर को क्या बेनिफिट होगा, ये आपको एक्सप्लेन करना है। And the third step of follow up, that is the most important thing. आपने अपने कंज्यूमर को प्रोडक्ट के बारे में सब कुछ बता दिया, उस प्रोडक्ट से होने वाले फायदे के बारे में कंज्यूमर को बता दिया। अब जरूरत है सही तरीके से पिच करने की। यहाँ पर ज़रूरत है कि आप अपनी कोटेशन सेंड करें, उसको कैटलॉग सेंड करें, उसको ब्रोशर सेंड करें। And the fourth step, demonstration, quotation या सैंपल दिखाने के बाद इंपॉर्टेंट बात है कि F A Q, frequently asked questions पर आप डिस्कस करें। मतलब आपके कंज्यूमर के मन में जो भी डाउट है उसके डाउट को आप सॉल्व करें और इस डील को क्लोज करें। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि कंज्यूमर से डील क्लोज करने के लिए, कन्वर्जन रेशो बढ़ाने के लिए आप किस तरह से फॉलोअप करते हैं। ध्यान रखिए, अगर आपका फॉलोअप ठीक तरह से नहीं होगा, अगर आप ठीक तरीके से अपने बायर को फॉलो नहीं करेंगे तो उसके दो प्रभाव होंगे। नंबर वन, आपकी लीड पर जो पैसा खर्च हुआ है वो एक तरह से वेस्ट हो जाएगा, और number two, ratio of conversion जो है वो तेजी से ऊपर नहीं बढ़ पाएगा। और हमें दोनों काम करने हैं, हमारी लीड भी बढ़ानी है और हमारा कन्वर्जन रेशो भी बढ़ाना है। अच्छा, जब राइट स्ट्रेटेजी ऑफ फॉलोअप के बारे में बात हो ही रही है तो मैं एक बात आपको और बताता हूं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक वीडियो का लिंक दिया हुआ है जिसमें फॉलोअप की स्ट्रेटेजी अच्छे से एक्सप्लेन की गई है। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप सच में लीड को ज़्यादा कन्वर्जन तक ले आना चाहते हैं तो वो वीडियो आप ज़रूर देख लेना, क्योंकि अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो फॉलोअप की एक बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी आपके पास से छूट जाएगी। अच्छा, अब HIV positive business strategy का जो लास्ट वी है उसको समझ लेते हैं।